नमस्कार डिपावली के सुब अपसर पर आप सभी को उम्तक्सत की तरफ से हाथ तिक सुबकामना है हर सुब अपसर हमारे जीवन को रोसन करता है मनुस्या का जीवन ढोब छाओ का राट दिन का अंधेरे उजाले का अमावाशा और पुन्नमी का एक अद्भुत संगह में इस जो अंधेरे से उजाले की तरफ जाने की प्रक्रिया है उसका कई स्तर होता है जिसको मैंने भगवान गुद्ध की एक कथा से पढ़ी थी कई बार मनुस्या अंधेरे से उजाले की तरफ जाता है उजाले से अंधेरे की तरफ आता है कभी अंधेरे से और अंधेरे की तरफ जाता है और उजाले से और उजाले की तरफ गती करता है आप केसे पता करेंगे आप किस स्तिती में है आपको कहां से आगे बढ़ना है और कहां से पीछे हटना है इस बिसाय पर स्रियारविन्द ने अपने पुस्तक लाइड संज योगों में चक्चा की है मनिश्य का माइन बहुती कंप्लिक्स है यानि मनिश्य का चितना बहुत चीजों का मिश्रण होता है वो उसे समझ नहीं पा रहा है बाहिया मनसे तो मनिश्य कारिय करता है लेकिन कई बार उसका कारिय जो नहीं होना था हो जाता है वो होना चाहिए वो नहीं होता है इसका क्या समाधाने आपके जिवन के जो दिशा सही तरफ से जा रहा है वही दिशा ही आलोग की तरफ गती करता है वहीं पर ही आपका आत्मा कार्या कर रहा है उसी के आगे अस्प्रूहा का एक दिया जलाए यानि एक लाइट अफ एस्पिरेशन का प्रयोग किजिए वही लाइट आप आपको आउटर माइंड को एक स्पिरिच्वल अवेकिनिंग ला देगा यह आपको बाहिया मनों को एक आध्यात्मिक प्रज्वलन ला देगा वही जागरण वही जागुरुती आपकी जीवन की हर अवस्ता चिंता चितना आपकी कार्य करने की शक्ति आपकी शहनशुलता जक्रिया को जारी रखिए परम करुणा और दिव्य चितना को समर्पित होकर दिव्य आलोग को आवाहन कीजिए बस आज के लिए इतना ही तमशो मा जोते दुमया